Welcome friends in health rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लिवर में सूजन होने पर क्या करें। सबसे पहले बात करते हैं लिवर में सूजन होने पर क्या खाना चाहिए, क्योंकि खाने का जो लिवर के लिए बहुत महत्व होता है। तो सबसे पहले आता है चुकंदर। चुकंदर में सबसे ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो लीवर की काम करने को सही करते हैं तथा सूजन को भी कम करते हैं। तो इसके लिए आप चुकंदर खा सकते हैं, चुकंदर का जूस है, दिन में एक या दो बार पी सकते हैं। दूसरा होता है दालचीनी। दालचीनी में सूजन विरोधी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिससे क्या होता है, सूजन लीवर की कम होती है। तो दालचीनी का पानी दिन में आप एक या दो बार पी सकते हैं। इसके लिए आप तीन चार दालचीनी को उबाल कर ठंडा करके उसको आप पिएं। दूसरा होता है नींबू। नींबू के अंदर बहुत सारे एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी सूजन विरोधी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो नींबू के पानी को आप हल्का जो गुनगुना पानी में नींबू आप मिला सकते हैं और दिन में एक या दो बार पिएं, तो कम से कम दिन में दो नींबू आप पिएं। उसके अलावा अदरक, अदरक आप खा सकते हैं या अदरक का पानी दिन में एक बार आप पी सकते हैं, इससे भी सूजन कम होगी। साथ साथ में लहसुन, लहसुन भी बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है, तो लहसुन आप खा सकते हैं, अपने खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ साथ में इसका आप पानी भी पी सकते हैं। उसके अलावा आप नॉर्मल चाय की जगह ग्रीन टी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये ज़्यादा उससे महत्वपूर्ण होती है नॉर्मल चाय से। साथ साथ में अपने खाने में दही का भी इस्तेमाल करें, रोज़ाना कम से कम 250 ग्राम दही खाने की कोशिश करें, जिससे क्या होगा कि आपके शरीर में बैक्टीरियाज जो नॉर्मल बैक्टीरिया होंगे तथा सूजन को भी ये कम करता है लीवर की, साथ साथ में हाजमे को भी तंदुरुस्त रखता है। यदि हम बात करें अनार की, तो अनार भी इसमें फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो लीवर के फंक्शनिंग को प्रॉपर करते हैं। उसके अलावा फलों में आप पपीता खा सकते हैं, आप संतरा खा सकते हैं, उसके अलावा अंगूर है, अमरूद वगैरह या सेब वगैरह भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो लीवर को तंदुरुस्त रखेंगे तथा लीवर की फंक्शनिंग को प्रॉपर करेंगे। उसके अलावा यदि हम सब्जियों की बात करें तो सब्जियों में आप गाजर है, पालक है, उसके अलावा खीरा वगैरह का जूस वगैरह ले सकते हैं तथा इनका खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि हम बात करें शहद की, तो शहद सभी गुणों से पूर्ण होता है, इसमें लगभग सभी गुण होते हैं, तो आप शहद का भी इस्तेमाल अपनी रोज़ कर सकते हैं। उसके अलावा फाइबर जो लीवर के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं, तो अपनी डाइट में फाइबर का इस्तेमाल करें, जैसे कि आप चना, काला चना, मसूर, मटर, राजमा, सोयाबीन, ये दाल होती है, इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। अनाज में मक्का, बाजरा वगैरह है, तो आप मल्टीग्रेन आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आप गेहूं, मक्का, बाजरा या बेसन वगैरह मिला के उसको इस्तेमाल करें। साथ साथ में आप बीज जो है, जैसे अलसी के बीज हैं या नारियल वगैरह, इनका इस्तेमाल करें। उसके अलावा आप नॉर्मल पानी की जगह हल्का गुनगुना पानी पिएं, क्योंकि इससे क्या होगा, आपकी सूजन कम होगी तथा आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा। और कम से कम 8 से 10 गिलास पानी रोज़ाना पीने की कोशिश करें। उसके अलावा यदि हम बात करें यदि हम बात करें लिवर में सूजन के कारण क्या होते हैं, तो उसका जो कारण होता है गलत खान पान, उसके साथ साथ में भोजन को अच्छी तरह चबाए निगल जाना, उसके अलावा जल्दी जल्दी खाना खाना, फास्ट फूड है, उसके अलावा बहुत मात्रा में तेल वगैरह का इस्तेमाल करना, नॉनवेज वगैरह का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, उसके अलावा मिर्च मसाला व चटपटा खाना तथा साथ में रात जो रात का खाना खाने के बाद देर तक जग कर काम करना या बैठे रहना एक ही अवस्था में, ये कारण होता है। उसके अलावा अन्य भी कारण होते हैं जैसे कि वायरल इन्फेक्शन जैसे हेपेटाइटिस बी और सी है, इसके लिए आप मेरे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। उसके अलावा शराब का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, या बहुत सारी दवाएँ हैं जैसे कि टीबी की दवाई है या मीथोट्रेक्सेट है, या फिर ऑटो इम्यून बीमारियाँ होती हैं, या किसी व्यक्ति के शरीर में आयरन या कॉपर का लेवल बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा कैंसर भी एक कारण होता है जिसकी वजह से लिवर में सूजन आ जाती है। अब यदि हम बात करें लिवर का हमारे शरीर में काम क्या होता है जिसकी वजह से हमारे शरीर को नुकसान होता है, तो लिवर का हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि खाना हजम करने में ये अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि ये बाइल जूस बनाता है जो खाना हजम करता है। साथ साथ में हमारे शरीर से हानिकारक केमिकल्स को लिवर निकाल कर बाहर करता है तथा हमारे शरीर में जो चीनी है, मिनरल्स है और विटामिन्स को स्टोर करके रखता है, जिससे हमारे शरीर में शक्ति आती है तथा हमारा काम नॉर्मल होते हैं। यदि हम बात करें लिवर में सूजन के लक्षण क्या होते हैं, कैसे पता चलेगा कि लिवर में सूजन है, तो उसके लिए क्या होता है, पेट में दर्द है, थकान है, उल्टी मतली आना, खट्टी डकार आना, त्वचा का पीला पड़ना तथा साथ साथ में क्या होता है, भूख में कमी होना, पैरों या टखनों में सूजन, वजन घटना, त्वचा में खुजली होना। साथ साथ में यदि हम बात करें सूजन बार बार होती है तो उसके लिए कौन सी जांच करवाएं, तो उसके लिए आप कुछ टेस्ट करवा सकते हैं, जैसे कि बेस्ट होता है अल्ट्रासाउंड करवाएं, इससे पता चल जाएगा लीवर बढ़ा है कि नहीं है। साथ साथ में liver इन्फेक्शन पता करने के लिए कंप्लीट ब्लड काउंट और ईएसआर टेस्ट करवा सकते हैं। लिवर सही से काम नहीं कर रहा उसके लिए एलएफटी liver फंक्शन टेस्ट करवा सकते हैं। उसके अलावा लिवर में इन्फेक्शन के लिए एच बी एस ए जी होता है तथा ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स के लिए एंका टेस्टिंग वगैरह होती है। तो इन टेस्टों से आपको पता चल जाएगा कि लीवर हमारे सूजन है कि नहीं है, किस वजह से लीवर सही से काम नहीं कर रहा है। साथ साथ में आप डॉक्टर आपको एम आर आई या सी टी स्कैन वगैरह की भी ज़रूरत पड़ सकती है। यदि बात करें लीवर में सूजन बार बार होने पर कौन से डॉक्टर को दिखाएंगे, तो उसके लिए बेस्ट होता है जनरल फिजिशियन है या उसको दिखाएं, उसके बाद वो आपके डॉक्टर आपको रेफ़र करेंगे गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट या हेपेटोलॉजिस्ट जो लीवर का ट्रीटमेंट करेंगे। यदि हम बात करें लीवर में सूजन को कैसे रोकथाम कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या है, हेल्दी डाइट लें, दवाई और मैं विटामिन सप्लीमेंट वगैरह लेते समय डॉक्टर के जो निर्देशों का पालन करें, खुद ना लें, हेल्दी वेट मेंटेन करें, साथ साथ में हेल्थ सप्लीमेंट या जिम्स के लिए जो डाइट लेते हैं उसका लेते वक्त डॉक्टर से कंसल्ट कर लें।
यदि हम बात करें लिवर में सूजन होने पर क्या नहीं खाना चाहिए, ये भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है। तो उसके लिए जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह हैं, पैक्ड फूड है, तले हुए खाद्य पदार्थ हैं, ज़्यादा नमक, ज़्यादा चीनी, रेड मीट, उसके अलावा ज़्यादा मात्रा में कॉफ़ी या चाय वगैरह, इनसे भी बचें क्योंकि इससे भी लीवर पर अफेक्ट होता है। साथ साथ में स्मोकिंग ना करें और बहुत ज़्यादा शराब का भी सेवन ना करें। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.